हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung Galaxy से कमाल की एक न्यूज़ बताने वाला हूं, या फिर बोल सकते हैं अगर आप Samsung यूजर हैं तो ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए। आगे मैं आपको बताने वाला हूं One UI 5.0 का शेड्यूल कि कौन कौन से मोबाइल में कब कब ये one ui 5.0 roll out होने वाला है, ये आपको पूरा आगे मैं बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आगे आपको बोल के ही बताऊंगा और यहाँ पर लिखा हुआ भी बताने वाला हूँ ताकि आपको इजीली समझ जाए। तो सबसे पहले अक्टूबर 2022 में जो अपडेट रिलीज हो चुका है जिन गैलेक्सी मोबाइल के लिए वो है Galaxy S22, Galaxy S22 plus, Galaxy S22 Ultra के लिए अक्टूबर 2022 में ही इसका अपडेट रिलीज हो चुका है। और नवंबर 2022 मतलब कि जो अभी करंट महीना चल रहा है उसमें आपको इतने सारे डिवाइस में ये मिलने वाला है या कुछ कुछ में तो आ भी चुका है। Galaxy Z Fold 4, Galaxy Z Flip 4, Galaxy Z Fold 3, Galaxy Z Flip 3, Galaxy S21, Galaxy S21 Plus, S21 Ultra, Note 20, S20, S20 Plus, S20 Ultra, S8, Tab S8 Plus, Tab S8 Ultra, Tab S7, Tab S7 Plus, Samsung Quantum 3, Galaxy A53 5G, Galaxy A33 5G इनमें नवंबर 2022 में आने वाला है। ऐसे ही दिसंबर 2022 की लिस्ट आपके आपको बताने वाला हूँ, जिसमें Galaxy Z Fold 2, Galaxy Z Flip 5G, Galaxy Z Flip, Galaxy S20 FE, Galaxy Tab S7 FE, S7 FE 5G, Galaxy Tab S3 Lite, Galaxy A, Galaxy A52s 5G, Galaxy A51, Galaxy A51 5G, Galaxy A42 5G, Galaxy A32, Galaxy Jump, Galaxy Jump 2 और जो जनवरी 2023 में आगे आने वाले हैं उसके हैं Galaxy Tab A8, Galaxy Tab A7 Lite, Galaxy Tab Active 3, Galaxy Buddy 2, Galaxy White 6, Galaxy White 5, Galaxy Buddy, Galaxy A23, Galaxy A13, M20, M12, Galaxy X Cover 5 और जो लास्ट अपडेट आएगा फरवरी 2023 में उसमें आएगा Galaxy Tab Active 4 Pro। दोस्तों ये ओवरऑल लिस्ट थी, मैंने सबके स्क्रीनशॉट भी लगा दिया, बोल रहा हूँ सबके लिख के बता दिया है ताकि आप इजीली इसको देख सकें। अगर आपको मैंने जल्दी जल्दी बोल दिया हो तो आप पॉज करके एक एक चीज़ को देख सकते हैं। ये जिन जिन मैं शेड्यूल बताया हूँ उसके आसपास ये रोल आउट होना चालू हो जाएंगे। ऐसी ही नई अपडेट के लिए मेरे चैनल को जरूर Subscribe करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।